Hello everyone, तो ध्यान से इस वीडियो को पूरा का पूरा देख लो। मैंने बहुत मेहनत लगा के ये पूरा पीडीएफ आप लोगों के लिए तैयार किया है, जिसमें कि क्लियरली लिखा हुआ है कि JEE Mains का जो करंट syllabus है उसमें कौन सा पार्ट नया एडेड है और कौन सा पार्ट रिमूव हुआ है। ये क्यों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है? ये इसलिए ज़रूरी है कि जब आप पीवाईक्यू यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने जाए तो आपको क्लियरली पता होना चाहिए कि कौन से टॉपिक पे क्वेश्चन आएगा तो उसको लगाना है और कौन से टॉपिक पे क्वेश्चन आएगा तो उसको नहीं लगाना है, उसको छोड़ देना है। क्योंकि syllabus में बड़ा चेंज है, बहुत सारे चैप्टर्स को रिमूव किया गया है और वो कुछ कुछ टॉपिक को ऐड भी किया गया है। हर चीज़ तुमको पूरा डिटेल में मैंने बना दिया है तुम्हारे लिए, पूरा पीडीएफ में लिख के लिख दिया है कि कहाँ क्या ऐड है और क्या नया चीज़ हटाया गया है और क्या नया चीज़ डाला गया है syllabus में। तो हर एक चीज़ पूरा डिटेल में आप लोगों के साथ डिस्कस होगा, तो प्लीज़ लास्ट तक बने रहो और पूरा ध्यान से देख लो मेरे भाई, नहीं तो तुम्हारा ही नुकसान होगा। मेरा तो मेहनत हो गया, मैंने मेहनत कर लिया, तुम देखो नहीं देखो तुम्हारा मर्जी, लेकिन ये ये वीडियो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाला है तुम लोगों के लिए। So please watch till the end. देखो तो सबसे पहला चैप्टर का जब हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहला चैप्टर में जो ऐड हुआ है नया चीज़ वो ये है सिग्निफिकेंट फिगर्स। जो सिग्निफिकेंट फिगर है वो ऐड किया गया है फिजिक्स एंड मेजरमेंट में और रिमूव किया गया है physics, technology and and society. ये तीन चीज़ रिमूव किया गया है और एक सिग्निफिकेंट फिगर जो है सबसे पहला चैप्टर में वो ऐड किया गया है। तो ये चीज़ जो जो चीज़ ऐड किया गया है उसको पिंक कलर से मैंने लिखा है और जो रिमूव्ड है वो उसको मैंने रिमूव टॉपिक्स उसके नीचे लिखा हुआ है, ठीक है। और जो करंट syllabus है वो ये रहा। काइनेमेटिक्स में ऐड कुछ भी नया नहीं किया गया है, लेकिन जो रिमूव किया गया है वो है zero vector and unit vector. तो अगर कुछ ऐड किया जाएगा वहाँ पे मैंने पिंक कलर से ऐड किया है, पिंक कलर से लिख दिया है, और जहाँ कुछ एडेड नहीं है वहाँ नॉर्मल नॉर्मल टेक्स्ट है, ठीक है। तो काइनेमेटिक्स में नया कुछ भी ऐड नहीं हुआ है, बस रिमूव हुआ है जो कि zero vector and unit vector है। अब आ जाओ लॉज ऑफ मोशन में। लॉज ऑफ मोशन में ऐड हुआ है ये vehicle on a level circular road and vehicle on banked road, ये दो चीज ऐड हुआ है और रिमूव रिमूव कुछ भी नहीं हुआ है। तो लॉज ऑफ मोशन में दो चीज ऐड ही हुआ है, vehicle on a level circular road and vehicle on a banked road, ठीक है। फिर ऐसे ही आते हैं work energy and power. Work energy and power में ऐड हुआ है वो है motion in a vertical circle. Motion in a vertical circle इसको ऐड किया गया है और रिमूव कुछ भी नहीं हुआ है। ये सारा चीज़ आप लोगों को डिटेल में जानना इसलिए ज़रूरी है ताकि आपको पता हो कि क्या चीज़ syllabus में एडेड है और क्या चीज़ रिमूव्ड है, क्योंकि ये जान लोगे तभी आप अच्छे तरीके से पीवाईक्यू लगा लगा पाओगे। अब आप पीवाईक्यू लगा रहे हो जिसमें एनर्जी बहुत ज़्यादा जा रहा है और उसमें पता चले कि आप दस आउट ऑफ syllabus क्वेश्चन लगा लिए, तो उससे क्या फ़ायदा, बेवजह का टाइम जाएगा। इसीलिए इस वीडियो को देख लो, तुम्हारे लिए बहुत हेल्पफुल होगा। फिर देखो रोटेशनल मोशन में देखो ऐड हुआ है syllabus comparison of linear and rotational motion, ये ऐड हुआ है और रिमूव कुछ भी नहीं हुआ है सर्कुलर मोशन में। ऐसी इसी तरीके से ग्रेविटेशन में ऐड हुआ है motion of a satellite, satellite orbit velocity, time period and energy of satellite and removed geo stationary satellite को रिमूव किया गया है यहाँ से, ठीक है। ये ये जो भी syllabus है JEE Mains 2025 के लिए है, तो आप लोग अच्छे से देखो और अपना प्रिपरेशन को उसी के अकॉर्डिंग करो, ठीक है। ये ये तुमको पीडीएफ कैसे मिलेगा हर चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा, so please watch till the end. इसके बाद देखो properties of solid and liquid, इसमें रिमूव किया गया है Reynolds number and Newton's law of cooling, ठीक है। एंड थर्मोडायनेमिक्स में ऐड किया गया है आइसोथर्मल एंड एडियाबेटिक प्रोसेस को, थर्मोडायनेमिक्स में ऐड किया गया है आइसोथर्म थर्मल एंड एडियाबेटिक प्रोसेस को, एंड रिमूव किया गया है Carnot engine and its efficiency. Thermodynamics में रिमूव रिमूव किया क्या किया गया है Carnot engine and its efficiency को, ये syllabus में नहीं है, इससे क्वेश्चन अगर तुमको पीवाईक्यू में मिल रहा है तो उसको मत लगाना, कोई फायदा नहीं होगा। और जो एडेड है वो आइसोथर्मल एंड एडियाबेटिक प्रोसेस है, वो syllabus में ऐड हुआ है। अब अब देखो ये जो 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 टॉपिक syllabus में नया ऐड हो रहा है उन टॉपिक का आप लोगों को क्वेश्चन जनरली पीवाईक्यू में नहीं मिलेगा, तो उन टॉपिक पे आप लोगों को अलग से क्वेश्चन ढूंढ के लगाना है ताकि आप लोगों को उन टॉपिक पे क्वेश्चन आए तो आप लोग कर पाओ। बहुत लोग होते हैं कि बस पीवाईक्यू क्यू पे ही डिपेंडेंट होते हैं, तो पीवाईक्यू पे डिपेंडेंट लोगों को अगर नए नए syllabus में से तो क्वेश्चन होगा नहीं उसमें, जो नया चीज़ ऐड हुआ है तो, या फिर जो 2024 में एग्जाम हुआ उसमें दो चार क्वेश्चन आए होंगे तो वो होगा। इसीलिए जो नया syllabus है, जो पिंक से मैंने लिखा है, उस टॉपिक पे आप लोगों को अलग से भी क्वेश्चन लगाने हैं। ऐसे ही KTG kinematic theory of gases में इसमें ना कुछ ऐड हुआ है ना कुछ रिमूव हुआ है, सब कुछ सेम है, ठीक है। देखो दोस्तों, इस पीडीएफ को बनाने के लिए लिटरली मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ा है, एक एक चीज़ को रिसर्च करके कंपेयर करके पूरा लिखना पड़ा है, पूरा पीडीएफ एक अलग से क्रिएट करना पड़ा है। सो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। बस मैं इतना ही चाहता हूँ, मैं मुझे और कुछ नहीं चाहिए। और इस ये जो मैंने मेहनत किया है इसका तुम लोग बेनिफिट बेनिफिट उठाओ और अपना रैंक इंप्रूव करो, अपना प्रिपरेशन अच्छे से करो, बस मैं यही चाहता हूँ। ओके, थैंक यू। हाँ, तो ऑसिलेशंस एंड वेव्स में रिमूव कुछ भी नहीं किया गया है और इसमें ऐड किया गया है free forced and damped oscillation, resonance and drop Doppler effect और इन साउंड, इसको भी रिमूव कर दिया गया है। अब देखो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में एक चीज़ ऐड किया गया है, वो पोटेंशियल डिफरेंस ऐड किया गया है। पोटेंशियल डिफरेंस इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में और ऐड कर दिया गया और रिमूव कुछ नहीं किया गया है। ऐसे ही करंट इलेक्ट्रिसिटी में एक नया चीज़ ऐड किया गया है जो कि है मोबिलिटी। तो मोबिलिटी को करंट इलेक्ट्रिसिटी में ऐड किया गया है और जो रिमूव किया गया है ये कलर कोड फॉर रजिस्टर्स, ये बच्चों को बहुत परेशान करता था, याद करना पड़ता था, तो चलो ये ये हट गया। और पोटेंशियोमीटर ये ये भी हट गया, ठीक है। इस, इस इसके बाद magnetic effect of current and magnetism, इसमें कुछ भी ऐड नहीं हुआ है लेकिन रिमूव हुआ है। Cyclotron and earth's magnetic field and magnetic elements, electromagnets and paramagnets and hysteresis, ये चार चीज़ रिमूव हुए हैं। इलेक्ट्रो क्या है magnetic effect of current, MEC and magnetism में से ये चार चीज़ रिमूव किए गए हैं, आप लोग क्लियरली देख देख सकते हो और नया कुछ भी एडेड नहीं है। अब देखो electromagnetic induction and alternating current में ऐड तो कोई चीज़ नहीं किया गया भैया, लेकिन रिमूव किया गया है। क्वालिटी फैक्टर को रिमूव कर दिया गया है, तो क्वालिटी फैक्टर से रिलेटेड जो भी पीवाईक्यू होंगे उसको नहीं करना है, ठीक है। ऐसे ही चलो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में syllabus में कुछ भी चेंज नहीं है, ये अनचेंज है, ठीक है। ये जो syllabus है ये अनचेंज है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का। इसके बाद ऑप्टिक्स में देखो, ऑप्टिक्स में कुछ भी नया एडेड नहीं है, नया एडेड नहीं है, रिमूव हुआ है resolving power of microscope and astronomic telescope, इसको रिमूव किया गया है। Resolving power of microscope and astronomical telescope को ये ऑप्टिक्स में से रिमूव कर दिया गया है। इससे रिलेटेड पीवाईक्यू अगर होगा तो नहीं करना है। इसके बाद dual nature of matter and radiation, इसमें से रिमूव किया गया है। डेविसन, डेविसन ये डेविसन वाला जो डेविसन जर्मन एक्सपेरिमेंट जो हम लोग करते थे वो चीज़ रिमूव कर दिया गया है, ये अब syllabus में नहीं है। तो।
इसके बाद एटम्स एंड न्यूक्लियाई में देखो, एटम्स एंड न्यूक्लियाई में रिमूव किया गया है, आइसोटोप्स को रिमूव कर दिया गया है, आइसोबार्स को रिमूव कर दिया गया है, आइसोटोन्स को रिमूव कर दिया गया है, radio active activity alpha beta and gamma, gamma particles, rays and their properties, radioactive decay law, ये सारे चीज़ को रिमूव कर दिया गया है। तो इन सारे चीज़ पे जो एटम्स एंड न्यूक्लियाई के जो पीवाईक्यू होंगे उनको नहीं करने हैं। तो एटम्स एंड न्यूक्लियाई में क्या क्या रिमूव किया गया है, isotopes, isobar, isotones, radioactivity और भी बहुत सारा चीज़ है, नी-, नीचे लिखा हुआ है, सारा कुछ आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस में देखो यहाँ पे कुछ ऐड तो नया नहीं किया गया है लेकिन रिमूव किया गया है जंक्शन ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर एक्शन, इसके बाद characteristics of transistor, transistor as an amplifier, common emitter configuration and oscillator, इन सारी चीज़ों को रिमूव कर दिया गया है। कम्युनिकेशन सिस्टम को कम्प्लीटली रिमूव कर दिया गया है, जिसमें से कि एक क्वेश्चन इजी आता था, चार मार्क्स बच्चों को मिल जाता था, इसको पूरा कम्प्लीटली रिमूव कर दिया गया है यहाँ से। इसके बाद एक्सपे-, एक्सपेरिमेंटल स्किल्स, इसमें देखो कुछ ऐड तो नहीं किया गया है, मेरे अकॉर्डिंग कुछ ऐड नहीं किया गया है यहाँ पे, और रिमूव किया गया है ये सारा चीज़ को। देखो ये सारा रिम-, ये सारा चार चीज़ को रिमूव किया गया है। पहला है plotting a cooling curve for relationship between temperature of a hot body and time. दूसरा है पोटेंशियोमीटर, इसको भी रिमूव कर दिया गया है। तीसरा है characteristic curve of transistor and finding current gain and voltage gain, इसको भी रिमूव कर दिया गया है। Using multimeter to identify the base of transistor, ये, ये चारों चीज़ है, इसको भी रिमूव कर दिया गया है। इस सारे चीज़ को देख सकते हो आप लोग। तो ये फिजिक्स का जो syllabus है वो रहा, इसमें क्लियरली रिटर्न है कि क्या चीज़ को ऐड किया गया है और क्या चीज़ को रिमूव कर किया गया है। अब बात रहा कि ये जो पीडीएफ है वो आप लोगों को कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत thank you यार कि मेरे, मेरे इत-, इतने मेहनत के आप लोग साथ हो। इस तरीके से आपको कोई भी ऐसे पीडीएफ बना करके क्या चीज़ एडेड है, क्या चीज़ syllabus में है, क्या चीज़ नहीं है, सब कुछ लिख के नहीं बताएगा कोई भी। तो मैंने ये बहुत सारा मेहनत पुट किया है, बस आप ही लोग के लिए पुट किया गया है, किया है। और आपको मैथ्स और केमिस्ट्री का भी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करो। अगर कमेंट करोगे तो मैं मैथ्स और केमिस्ट्री का जल्दी से जल्दी अपलोड कर दूंगा, ताकि तुम लोगों को पीवाईक्यू करने में कोई भी दिक्कत ना हो। और, और इस, इस चीज़ को, ये पीडीएफ अगर तुमको चाहिए तो टेली, मेरे टेलीग्राम चैनल पे आ जाओ, मैंने वहाँ पे इसको डाल, मैं वहाँ पे इसको डाल दूंगा, आज ही, आज ही डाल दूंगा वीडियो पोस्ट करने के बाद। अगर लिंक काम नहीं करे मेरे टेलीग्राम चैनल का तो सिंपली टेलीग्राम पे जाके IITian Bhaiya सर्च करना है। क्या सर्च करना है? IITian Bhaiya, IITian Bhaiya सर्च करना, ये पता नहीं मेरा पेन काम नहीं कर रहा है सही से, IITian Bhaiya सर्च करना, वहाँ पे जाओगे तो तुमको मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करके वहाँ पे तुमको ये syllabus मिल जाएगा। अगर तुमको केमिस्ट्री और मैथ्स का भी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करो, ओके। और थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताओ यार।